हेलो एवरीवन, अब हम द Stem के बारे में स्टडी किए करेंगे। हमने रूट को जो है मतलब कंप्लीट स्टडी कर लिया है। रूट को हमने रूट का टैप रूट सिस्टम के बारे में, एडवेंटिशियस रूट सिस्टम के बारे में और आपका जो है मतलब फाइब्रस रूट सिस्टम के बारे में हमने कंप्लीट स्टडी कर लिया है। हमने रीजन ऑफ रूट को भी स्टडी कर लिया है और मॉडिफिकेशंस ऑफ द रूट उसको भी हमने स्टडी कर लिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या स्टडी करेंगे, Stem के बारे में स्टडी करेंगे। Stem क्या होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे Stem जो होता है it is also call as the ascending part of the plant. जैसे मैंने आपको क्या बताया था कि आप अगर मस्टर्ड प्लांट के ऊपर देखोगे, अगर आपने मस्टर्ड प्लांट को देखा होगा तो उसमें क्या होता है कि जो part that is below the ground that is called as the root system and the part which is above the ground that is called as the shoot system, और उसको हम क्या बोलते हैं, Stem भी बोलते हैं। तो Stem क्या होता है, एक ascending part of the axis होता है। इसके ऊपर क्या है, ब्रांचेज होती हैं, जिसके ऊपर क्या है आपकी ब्रांचेज होती हैं, ठीक है, जिसके ऊपर आपकी ब्रांचेज होती हैं, प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसके ऊपर आपकी क्या है, ब्रांचेज होती हैं प्रेजेंट, ये देख सकते हो आप यहाँ पे ब्रांचेज हैं, ठीक है। ये सारी क्या हैं, ब्रांचेज हैं, ठीक है। ब्रांचेज होती हैं, लीव्स होती हैं, फ्लावर होते हैं, फ्रूट होते हैं, ठीक है। Branches, leaves, flower and fruit जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। लेकिन Stem जो होती है, Stem जो होती है वो कहाँ से राइज करती है, वो plumule part of the embryo से राइज करता है। ऐसे मैंने आपको बताया था, यहाँ पे अगर मैं डायग्राम बनाऊँ डाइकॉट प्लांट का, ठीक है, यहाँ पे मैं डायग्राम बनाऊँ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, ये आपका जो है डाइकॉट कॉटिलिडन्स है, ये क्या है, रेडिकल है, और this is called as the plumule, this is called as the plumule जिसको हम बोलते हैं। तो आपका Stem जो होता है that arise from the plumule part of the embryo. तो Stem कहाँ से राइज होती है, प्लम्यूल पार्ट ऑफ एम्ब्रियो से जो है क्या करती है, वो राइज करती है, ठीक है। ये भी आपने याद। और रूट कहाँ से राइज करती है, आपकी रूट जो है that arise from the radical part of the embryo से जो है मतलब राइज करती है। देखो यहाँ पे, तो what are the feature that distinguish the stem from the root, ऐसे कौन से फीचर होते हैं जो कि एक Stem को क्या करते हैं, रूट से डिस्टिंग्विश करते हैं। Stem जो होता है वो असेंडिंग पार्ट है किसका, प्लांट का, एक्सिस का, जिसके ऊपर ब्रांचेज होती हैं, लीव्स होते हैं, फ्लावर होते हैं, फ्रूट होते हैं, लेकिन रूट के पास ऐसे सिस्टम नहीं पाया जाता। ये जो होता है डेवलप करता है plumule part of the embryo, लेकिन रूट जो होती है that arise from the radical part of the embryo of a germinating seed, ठीक है। Stem के ऊपर क्या होते हैं, नोड्स एंड इंटरनोड प्रेजेंट होते हैं। अब देखो नोड क्या होता है, ठीक है, नोड क्या होते हैं, जैसे आपका जो है प्लांट है, जैसे मान लो ये प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट है, इसके ऊपर क्या होता है, ये आपका जो है शूट सिस्टम है, जहाँ से लीव जो है अराइज हो रहा है that is called as the node. ये भी एक नोड है और ये भी एक क्या है, नोड है, ठीक है। और the space between two leaves is called as the internode, ठीक है, ये this is called as a node, this is also a node, और the space between two adjacent node is called as the internode. तो वही चीज़ है, तो Stem के पास क्या होते हैं, आपके नोड्स होते हैं और इंटरनोड होते हैं। और ये नोड क्या होते हैं, ऐसा रीजन होता है Stem का जहाँ से लीव्स होते हैं, अराइज होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, नोड बोलते हैं, ठीक है। और the space, the distance between two adjacent node is called as the internode, उसको हम बोलते हैं। ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। तो ये चीज़ क्या है, the stem bear node and internode, और region of the stem where leaves होते हैं are born is called as the, uh, node, while the internode क्या होते हैं, the portion between two node is called as the internode. Stem के पास क्या होते हैं, बड प्रेजेंट होते हैं, एक्सिलरी बड होता है, टर्मिनल बड होता है, ठीक है, जो कि मतलब टर्मिनल भी हो सकता है, एक्सिलरी भी होता है। जैसे मान लो कि आपका ये Stem था, ठीक है, ये आपका जो है मतलब Stem था, ठीक है, ये आपका Stem था, ये जो यहाँ से लीव अराइज हुआ, ठीक है, यहाँ से भी क्या हुआ, लीव अराइज हुआ, ठीक है, और यहाँ पे क्या होगा, एक बड प्रेजेंट होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, that is called as the terminal bud. लेकिन leaf के एक्सिल में भी, this is the axil of the leaves, इसकी एक्सिल में भी क्या होता है, एक बड प्रेजेंट होता है, that bud is called as the axillary bud बोला, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एक्सिलरी बड बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, Stem के पास क्या होते हैं, बड प्रेजेंट होते हैं, बीच में भी टर्मिनल, बीच में भी एक्सिलरी, और Stem जो होती है कैसी होती है, ग्रीन होती है जब यंग होती है, stem is green when young and later जो होती है बुडी बन जाती है, डार्क ब्राउन बन जाती है ड्यू टू सेकेंडरी ग्रोथ। हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, इस सेकेंडरी ग्रोथ की वजह से क्या होता है, डार्क ब्राउन और बुडी बन जाती है। मेन फंक्शन Stem का क्या है, स्प्रेडिंग आउट, ब्रांचेस बनाना, ठीक है, लीव्स बनाना, फ्लावर बनाना, फ्रूट बनाना। और इसका मेन काम क्या है, जो रूट आपका पानी और मिनरल जो एब्जॉर्ब कर रही है, ठीक है, उसको ट्रांसपोर्ट करना, कंडक्ट करना, it conduct करती है वाटर को, मिनरल्स को। फोटोसिंथेट जो आपके लीव्स में बनते हैं, ठीक है, लीव्स में फोटोसिंथेसिस होती है तो वहाँ पे ग्लूकोज, स्टार्च वगैरह, सुक्रोज वगैरह जो बन रहे हैं उनको कंडक्ट करना। और कुछ ऐसी Stem होती हैं जो क्या करती हैं, परफॉर्म करती हैं, परफॉर्म करती हैं, क्या परफॉर्म करती हैं, storage का फंक्शन करती हैं, सपोर्ट का काम करती हैं, प्रोटेक्शन का काम करती है, और वेजिटेटिव जो है मतलब प्रोपेगेशन का काम करती है, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना। और इसकी एक और चीज़ है आपका एडिशन यहाँ पे, लार्जेस्ट बड जो है कहाँ पाया जाता है, लार्जेस्ट बड जो होता है कहाँ पाया जाता है, that is in पत्ता गोभी, ठीक है, that is in the cabbage. Largest bud जो होता है कहाँ पाया जाता है, कैबेज में पाया जाता है, याद रखना। कैबेज में क्या होता है, लार्जेस्ट बड जो होता है मतलब पाया जाता है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हम देखें कि modification of the stem कैसे होती है, Stem के क्या-क्या मॉडिफिकेशंस होती हैं। देखो यहाँ पे stem may not always be typical like but they are expected to be. उनका मेन काम ये नहीं कि ब्रांचेस बनाना, लीव्स बनाना, फ्लावर बनाना, बड बनाना, इसका मेन जब इसके सिवाय कुछ और काम कर रही है, जब ये मॉडिफाइड हो गई है to perform different function, that is called as the modification of the stem. जैसे आप देख सकते हो कि अंडरग्राउंड Stem ऑफ पोटैटो, देखो स्वीट पोटैटो जो था वो एडवेंटिशियस रूट की मॉडिफिकेशन थी और वहाँ पे क्या हो रहा था, फूड स्टोर हो रहा था, ठीक है, वो एडवेंटिशियस रूट की मॉडिफिकेशन थी। यहाँ पे Stem ऑफ पोटैटो जो होती है, underground stem of the potato, ginger, turmeric, jimikand और कोलोकेशिया जो होते हैं, ये क्या करते हैं, ये फूड स्टोर करते हैं। ये आपने याद रखना, colocasia, jimikand, turmeric and ginger and potato जो होते हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, ये Stem है। यहाँ पे फूड क्या हो रहा है, स्टोर हो रहा है, फूड क्या हो रहा है, स्टोर हो रहा है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद they also act as a organ of perennation to tide over the condition unfavourable for growth. जब फेवरेबल कंडीशन आएगी तो उसमें ग्रो करेंगे और अनफेवरेबल कंडीशन में क्या करेंगे, ये टाइड ओवर कर जाएँगे उस कंडीशंस को। अनफेवरेबल कंडीशन में ग्रोथ करने में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो they also act as organ of, uh, germination या perennation to tide over condition unfavourable for growth, ठीक है। उसके बाद Stem टेंड्रिल, Stem जो होती हैं ये मॉडिफाइड कर जाती हैं। जैसे आपने देखा होगा Stem जो होती हैं they modified, uh, uh, into tendril. Stem जो होते हैं, Stem टेंड्रिल्स होते हैं which develop from the axillary bud are slender and spirally coiled and help plant to climb such as ground gourd जो होते हैं, कुकुम्बर, पंपकिन्स और वाटरमेलन और ये आपके ग्रेप वाइन्स। जैसे क्या होता है, जैसे इनमें क्या होता है, जैसे मान लो कि ये प्लांट है, इसका जो है leaf है, ठीक है, ये जो है leaf है, ठीक है, इसके एक्सिलरी में क्या होता है, एक बड प्रेजेंट होता है। यहाँ पे एक्सिल में क्या होता है, ये बड प्रेजेंट होता है। अब ये बड क्या कर रहा है, ये टेंड्रिल बना रहा है, ठीक है, ये टेंड्रिल बना रहा है। और ये टेंड्रिल का मेन काम क्या है, क्लाइंबिंग में हेल्प करना। टेंड्रिल का मेन काम क्या है, क्लाइंबिंग में हेल्प करना। जैसे Stem टेंड्रिल्स होते हैं, ये कहाँ से डेवलप करते हैं, ये एक्सिलरी बड से राइज करते हैं और क्या होते हैं, स्पाइरली क्वाइल्ड होते हैं। ये प्लांट को क्लाइंब करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे जितने भी आपके कुकुम्बर हो गया, ठीक है, कुकुम्बर, ग्रेप वाइन्स हो गया, पंपकिन्स हो गया, वाटरमेलन में क्या करते हैं, Stem टेंड्रल्स बनते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये क्लाइंबिंग में हेल्प करते हैं, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद एक और चीज़ आती है यहाँ पे, एक और चीज़ आती है यहाँ पे कि आपके जो है Stem टेंड्रल तो बन गए एक्सिलरी बड से, ठीक है, लेकिन axillary bud buds of the stem जो होता है ये woody and straight pointed thorns में भी क्या होता है, मॉडिफाई होता है। वुडी और पॉइंटेड थॉर्न्स में क्या होता है, ये मॉडिफाई हो जाता है। जो आपका एक्सिलरी बड है वो थॉर्न्स भी बनाता है, ठीक है, ये थॉर्न्स भी बनाता है। एग्जाम्पल क्या है आपका, एग्जाम्पल है आपका जैसे सिट्रस हो गया, बोगनवेलिया हो गया, इसमें क्या है, एक्सिलरी बड क्या कर रहा है, वो थॉर्न बना रहा है। तो वही चीज़ क्या है, देखो आपके कुकुम्बर वगैरह में, ग्रेप वाइन्स वगैरह में, वाटरमेलन में एक्सिलरी बड क्या बना रहा है, एक्सिलरी बड क्या कर रहा है, है एक ही चीज़, एक्सिलरी बड क्या कर रहा है, वो क्या बनाएगा, वो बनाएगा आपके टेंड्रिल्स बनाएगा, ठीक है, टेंड्रिल्स बनाएगा। और यहीं पे आपके को जो बोगनवेलिया और सिट्रस में क्या करेगा, ये थॉर्न बना रहा है, ये थॉर्न बना रहा है। तो ओरिजिन सेम है लेकिन फंक्शन जो है अलग-अलग हो जाते हैं। तो इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, होमोलोगस ऑर्गन भी बोलते हैं, होमोलोगस ऑर्गन भी बोलते हैं, ठीक है। इनका ओरिजिन सेम है लेकिन फंक्शन जो होता है वो डिफरेंट हो रहा है। जैसे Stem, टेंड्रिल एंड थॉर्न्स होते हैं, they are the homologous organ, ठीक है। थॉर्न का मेन काम क्या है, थॉर्न्स होते हैं axillary bud of the stem जो होते हैं, they may get modified into woody and straight, straight and pointed thorns में क्या होते हैं, मॉडिफाई होते हैं। थॉर्न्स होते हैं they are found in many plant such as citrus में, बोगनवेलिया में, और ये क्या करते हैं, प्लांट को प्रोटेक्शन का काम करते हैं, प्रोटेक्शन का काम करते हैं, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद सम प्लांट जो होते हैं, जो, जो हमारे ड्राई एरिया के होते हैं, एरिड एरिया के होते हैं, उनकी Stem जो होती है वहाँ पे क्या होती है, Stem जो होती है कैसी होती है, फ्लैट हो जाती है, ठीक है। वहाँ पे जो है Stem जो होती है जैसे फ्लैट हो जाती है, ध्यान से सुनना, और फ्लैशी हो जाएगी। देखो अगर फ्लैट होगी जैसे ओपंशिया एग्जांपल है, और फ्लैशी और राउंड सिलेंड्रिकल होगी लेकिन फ्लैशी होगी जैसे यूफोर्बिया में, और इनके पास क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल होता है, ठीक है, क्लोरोफिल होता है, और ये क्या करती है, carry out the function of photosynthesis, ठीक है। वही चीज़ है कि मैंने आपको क्या बताया कि सम प्लांट जो हैं ड्राई एरिया के क्या करते हैं, वो अपनी Stem को मॉडिफाई करते हैं। फ्लैट होगी तो ओपंशिया में, ठीक है, और फ्लैशी होगी और सिलेंड्रिकल होगी तो यूफोर्बिया में, और ये क्या करते हैं, और इनके पास क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, ये जो है फोटोसिंथेसिस का काम करती है। और ये जो मॉडिफाइड Stem है ऑफ इनडेफिनेट ग्रोथ की, इनको हम बोलते हैं phylloclade, इनको हम क्या बोलते हैं, phylloclade बोलते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पे जो है Stem क्या कर रही है, वो <clears throat> क्या कर रही है, फंक्शन जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, that is called as the phylloclade बोलेंगे, ठीक है। तो this modified Stem जो होती है फोटोसिंथेसिस कर रही है, this modified stem of indefinite growth की, that is called as the phylloclade जो है, that is example is Opuntia and Euphorbia. लेकिन कई ऐसी Stem होती है जो कि केवल और केवल लिमिटेड ग्रोथ की होती है, वो डेफिनेट ग्रोथ की होती है, ठीक है। वो वन इंटरनोड जो होती है लंबी होती है, ठीक है, वो वन इंटरनोड जो होती है लंबी होती है, उनको हम क्या बोलते हैं, cladode बोलते हैं। तो cladode जो होती है is also capable of photosynthesis, वो भी फोटोसिंथेसिस करती है। जैसे रस्कस एंड एस्पेरेगस में क्या होता है, cladode प्रेजेंट होता है रस्कस में, ठीक है, और एस्पेरेगस जो है इसमें क्या होता है, मतलब आपका cladode प्रेजेंट होता है। देखो cladode और, अ, phylloclade में क्या डिफरेंस है, क्या, phylloclade क्या होती है, ये Stem तो है, ग्रीन भी है, फोटोसिंथेटिक भी है, लेकिन इनडेफिनेट ग्रोथ की होती है, तो उनको हम phylloclade बोलते हैं, इनडेफिनेट ग्रोथ करती हैं। लेकिन cladode क्या होते हैं, ये वन इंटरनोड लॉन्ग होती हैं, डेफिनेट ग्रोथ होती है, और इसको हम क्या बोलते हैं, ये भी cladode बोलते हैं। और इनका मेन काम क्या होता है, रस्कस एंड एस्पेरेगस में क्या करना काम होता है, इनका फोटोसिंथेसिस का रोल प्ले करती हैं, ठीक है। उसके बाद उसके बाद एक और मॉडिफिकेशंस होती है, जैसे underground stem of some plant, जैसे ग्रास हो गया, ग्रास आपने देखा होगा, स्ट्रॉबेरी जो होगी वो क्या करती है, वो सॉइल के नीचे नीचे, आपने ग्रास देखी होगी, दूब ग्रास देखी होगी आपने, वो कैसे ग्रो करती है, ठीक है, वो पूरे के पूरे ग्राउंड को जो फिल करती है, ये स्प्रेड कर जाती है नए प्लेस में, न्यू नीच में, और जब ओल्डर पार्ट जो होता है वो उसकी डेथ हो जाती है तो नया प्लांट जो होता है बन जाता है। इस प्ला इस टाइप के जो हमारी Stem होती है उसको हम क्या बोलते हैं, runner बोलते हैं, runner बोलते हैं, ठीक है। जैसे आपने दूब ग्रास देखी होगी, जैसे आपका एक ग्राउंड है, यहाँ पे क्या करेगी, वो ग्रो करेगी, नए एरिया में जाएगी, नए एरिया में जाएगी, ग्रो करेगी, नए एरिया में जाएगी, ग्रो करेगी। तो this type of stem is called as the runner, उसको हम बोलते हैं runner. कहाँ पाए जाते हैं, ग्रासेस एंड स्ट्रॉबेरी में। तो runner क्या है, ये भी अंडरग्राउंड Stem है of some plant such as grass and strawberry, ठीक है, spread to new niches and when older part die off हो जाता है तो न्यू प्लांट प्लांट जो होता है, न्यू पार्ट जो होता है वो बनता है, that is called as a runner, इसको हम बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद लेकिन कुछ ऐसे प्लांट हैं जैसे मिंट हो गया, जैस्मिन हो गया, वहाँ पे क्या होता है कि लेटरल ब्रांच जो होती है वो बेस ऑफ मेन एक्सिस से क्या होती है, राइज होती है, ठीक है। और जैसे ही वो कुछ एरियल कुछ टाइम तक ग्रो करेगी, फिर दोबारा क्या करेगी, मतलब वो आपके जो मतलब ग्राउंड को टच करेगी और एक नया प्लांट बनाएगी। जैसे मान लो ये कोई प्लांट था, ठीक है, जैसे कोई ये प्लांट था, ठीक है, यहाँ पे प्लांट जो है ग्रो कर रहा है, ठीक है, ये ग्रो कर रहा है, ठीक है, ये ग्रो कर रहा है। अब इसमें क्या होगा कि लेटरल ब्रांच राइज करेगी और जैसे ये टच करेगी तो दोबारा क्या करेगी, ऐसे ग्रो करेगी, ठीक है, ऐसे ऐसे, दोबारा यहाँ से क्या होगा, ऐसे ग्रो करेगी। और ये आपका जो इस टाइप की जो मॉडिफिकेशन को हम क्या बोलते हैं, इस टाइप की मॉडिफिकेशन को हम बोलते हैं stolon बोलते हैं। क्या बोलते हैं, stolon बोलते हैं। और मिंट और जैस्मिन में क्या पाया जाता है, stolon पाए जाते हैं, ठीक है। मिंट और जैस्मिन में क्या पाए जाते हैं, stolon पाए जाते हैं। ये भी आपने याद रखना, ये भी क्या है, Stem की मॉडिफिकेशंस होती है, ठीक है। उसके बाद एक एग्जाम्पल है एक्वेटिक प्लांट, जैसे आपके पिस्टी और इसोर्निया, जिसको हम टेरर ऑफ बंगाल बोलते हैं, ठीक है। तो a lateral branch, a lateral branch with short internode, एक लेटरल ब्रांच होगी, अराइज होगी, short internode and each node जो होते हैं that bear a rosette of leaves and tuft of root is called as, is found in aquatic plant, जैसे पिस्टी एंड इकोनमिया। देखो कैसे इसोर्निया में, देखो यहाँ पे आपका मान लो ये वाटर है, ठीक है, वाटर है, यहाँ पे जो है प्लांट जो है ग्रो कर रहा है, ये प्लांट जो है मतलब इसमें बहुत सारे रूट्स होती हैं, नोड से राइज हो रही हैं, leaf जो होते हैं मतलब ऐसे ये हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, एक ऐसे मतलब इंटरनोड लॉन्ग ये जो है निकल रहे हैं, ये क्या होते हैं नोड से ऐसे leaf ऐसे राइज होते हैं पानी के अंदर। तो ये जो है this is called as the offset, this is called as the offset. और ये क्या करता है, ये भी इसको क्या करेगा मतलब जर्मिनेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो क्या है, पिस्टिया और इशोर्निया में क्या पाए जाते हैं, ऑफसेट पाए जाते हैं, ऑफसेट पाए जाते हैं। उसके बाद बनाना, पाइनएप्पल, क्राइसेंथेमम में बनाना, पाइनएप्पल, क्राइसेंथेमम में क्या होगा, लेटरल ब्रांच ही क्या करे, अराइज हो रही है, बेस पार्ट से जो है और underground portion of the stem से, और हॉरिजॉन्टली ग्रो करती है बीनीथ द सॉइल, और ओब्लिकली जो है वो एक नया शूट बनाती है। ये भी क्या एग्जांपल है, ये क्या sucker का एग्जांपल है, sucker का एग्जांपल। तो यहाँ से क्वेश्चन कैसे आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन जो आते हैं वह एग्जाम्पल से क्वेश्चन आते हैं। जैसे runner कहाँ पाए जाते हैं, रनर्स होते हैं आपके ग्रास एंड स्ट्रॉबेरी में पाए जाएंगे। उसका stolon कहाँ पाए जाते हैं, एमजे यानी कि मिंट और जैस्मिन में पाए जाते हैं। आपके जो ऑफसेट कहाँ पाए जाते हैं, पिस्टी और इशोर्निया में पाए जाते हैं। और आपके sucker कहाँ पाए जाते हैं, बनाना, पाइनएप्पल और, और बनाना और पाइनएप्पल और क्राइसेंथेमम में जो है आपके sucker जो हैं पाए जाते हैं। तो this is all about your stem. मैंने stem के बारे में क्या बताया कि द आपका जो है मतलब जो, अ, portion which is above the ground that is called as a stem. Modification भी हमने पढ़ ली, जैसे मैंने बताया कि कुछ में फूड storage का काम करती है, ठीक है, जैसे आपका मैंने आपको जिमीकंद, टर्मेरिक, जिंजर, पोटैटो के बारे में बता दिया। उसके बाद मैंने आपको बताया कि ये थॉर्न्स का भी बना, थॉर्न्स भी बनाती है सिट्रस बोगनवेलिया में। उसके बाद ग्रेप वाइन्स, वाटरमेलन और कुकुम्बर वगैरह में क्या करती है, एक्सिलरी टेंड्रिल बनाती है, ठीक है। phylloclade ओपेंशिया और यूफोर्बिया में बनाती है, जो फोटोसिंथेसिस करते हैं, फ्लैशी होते हैं, लेकिन ओपेंशिया का phylloclade कैसा होता है, फ्लैट होता है, और यूफोर्बिया का कैसा होता है, सिलेंड्रिकल होता है, और इनकी इनडेफिनेट ग्रोथ होती है। और cladode क्या है, जैसे रस्कस एस्पेरागस में क्या होते हैं, cladode बनते हैं, वो भी फोटोसिंथेसिस होते हैं, लेकिन वो लिमिटेड ग्रोथ वाले होते हैं, वन इंट नोड लॉन्ग होते हैं। उसके बाद runner, मिंट एंड जैस्मिन में runner होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके stolon जो होते हैं मिंट एंड जैस्मिन में होते हैं, मिंट और जैस्मिन जो होते हैं stolon पाए जाते हैं। और ऑफसेट कहाँ पाए जाते हैं, पिस्टी और इशोरनी में पाए जाते हैं, आइशोरनी में पाए जाते हैं। और sucker कहाँ पाए जाते हैं, बनाना, ठीक है, पाइनएप्पल एंड आपका जो बीपीसी यानी कि आपका क्राइसेंथेमम जो होते हैं ये पाए जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पोर्शन जो है that is called as the leaf. Leaf क्या होता है, leaf को हम डिटेल में स्टडी करेंगे। Leaf is the lateral, generally कैसा होता है, फ्लैट स्ट्रक्चर होता है, जो मैंने आपको बताया नोड से राइज करेगा, ठीक है, नोड से राइज करेगा, ठीक है। तो leaf is lateral, generally कैसा होता है, फ्लैट स्ट्रक्चर होता है, जो कि borne on the stem. It develop at the node and bear a bud in its axil, जिस बड को हम क्या बोलते हैं, एक्सिलरी बड बोलते हैं। जैसे मैंने आपको, मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको क्या बताया कि leaf जो होता है, जैसे मान लो कि ये leaf, जैसे ये जो है मतलब प्लांट है, ठीक है, ये जो है आपका क्या है, ये प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट है। इस प्लांट का जो है मतलब ये जो है नोड है, यहाँ से क्या हो रहा है, आपका leaf जो है मतलब अराइज हो रहा है, ठीक है, this is a leaf, ठीक है, leaf जो क्या हो रहा है वो अराइज हो रहा है, ठीक है। इसके एक्सिल में क्या होगा, इसके एक्सिल में क्या होगा, आपका जो है एक्सिलरी बड जो है प्रेजेंट होगा, इसकी एक्सिल में क्या होगा, एक्सिलरी बड प्रेजेंट होगा। और ये बड क्या करेगा, ये बड क्या करेगा, हो सकता है फ्लावर भी बना सकता है, हो सकता है ब्रांच भी बना सकता है। तो ये एक्सिलरी बड जो होता है ये फ्लावर ब्रांच में भी चेंज हो सकता है, ठीक है। तो वही चीज़ है, axillary bud later develop into branch. और Leaf ऑरिजिनेट कहाँ से करता है, हमें पता है शूट एपिकल मेरिस्टेम से करता है। और ये एक्रोपिटल सक्सेशन में क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। देखो कैसे एक्रोपिटल सक्सेशन क्या होता है, जैसे मान लो कि आपका कोई प्लांट है वो ग्रो कर रहा है, ग्रो कर रहा है तो क्या कर रहा है, Leaf बनते जा रहे हैं, ग्रो कर रहा है Leaf बनते जा रहे हैं, ये ग्रो कर रहा है Leaf बनते जा रहे हैं, लो Leaf बनते जाते हैं, ठीक है। तो ये जो सबसे जो टॉप पे जो Leaf होगा, सबसे टॉप पे जो Leaf होगा उसको हम क्या बोलेंगे, यंगेस्ट Leaf होगा। सबसे बेस में जो होगा उसको हम क्या बोलेंगे, ओल्डेस्ट Leaf होगा। तो इस टाइप के अरेंजमेंट को जब हमारा सबसे यंग Leaf जो होता है टॉप के ऊपर पाया जाता है उसको बोलते हैं एक्रोपिटल सक्सेशन। तो हमारे Leaf कैसे ग्रो करते हैं, एक्रोपिटल सक्सेशन में क्या करेंगे, वो ग्रो करते हैं, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद they are the most important vegetative organ है, किसके लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए। क्यों? क्योंकि इनके पास मीजोफिल सेल होते हैं, मीजोफिल के अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, क्लोरोप्लास्ट क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा। अब देखो यहाँ पे Leaf के कितने, Leaf के कितने पार्ट होते हैं। Leaf जो है इसके मेन तीन पार्ट होते हैं, that is leaf base, petiole and lamina, ठीक है। Leaf base, petiole and lamina जो होते हैं इसके तीन पार्ट होते हैं। और leaf is attach to stem. अब देखो यहाँ पे क्या है, अगर मैं डायग्राम बनाऊँ, ठीक है, आप वैसे तो आपकी NCERT में डायग्राम दे रखी है, ठीक है, तो ये आपका Stem है, Stem है, और ये आपका जो मतलब जब Leaf जो होता है, Leaf क्या करता है, Leaf बेस से क्या करता है, वो अटैच होता है, कहाँ पे, वो अटैच होता है Stem के साथ। तो दिस ये Leaf बेस जो होता है ये हेल्प करता है, attachment of leaf to the stem is called as the leaf base बोलते हैं उसको, ठीक है। Leaf जो है इसके तीन पार्ट हैं, Leaf बेस है, पेटियोल है, लेमिना है। और Leaf जो है अटैच होता है Stem से by leaf base and many bear two lateral small leaf like structure, not leaf, they are leaf like structure called as the stipule, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो सकते हैं कि बेस के ऊपर क्या होते हैं, दो Leaf लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, जैसे आपके एग्जांपल दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है। एक्सिलरी बड तो होगा ही होगा, लेकिन यहाँ पे Leaf लाइक स्ट्रक्चर भी ऐसे प्रेजेंट होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, स्टिप्यूल बोलते हैं। और ऐसे Leaf जिनमें स्टिप्यूल प्रेजेंट होता है उनको हम क्या बोलते हैं, स्टिपुलेट लीव्स बोलते हैं, ठीक है। लेकिन मोनोकॉट में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से कई बार आया हुआ है। मोनोकॉट में Leaf बेस होता है, कभी आपने वीट प्लांट को देखना, राइस को देखना, उसके जो Leaf बेस होता है कैसा होता है, वो एक्सपेंड हो जाता है शीथ में। Leaf बेस जो होता है वो एक्सपेंड हो जाता है शीथ में और वो Stem को पार्शली या पूरी तरह क्या करता है, कवर करता है, ठीक है। मोनोकॉट में Leaf बेस कैसा होता है, एक्सपेंडेड होता है। लेकिन लेगुमिनस प्लांट में Leaf बेस होता है वो सोलन होता है। Leaf बेस कैसा होता है, सोलन होता है। जैसे मान लो अगर मैं अगर डायग्राम बनाऊँ जैसे मोनोकोट Stem है, ये मोनोकोट Stem है, यहाँ पे Leaf बेस क्या करेगा, वो एक शीथ की फॉर्म में प्रेजेंट होता है। Leaf बेस जो होता है वो एक शीथ की फॉर्म में प्रेजेंट होता है, ठीक है। वो Stem को क्या करता है, कवर करता है, ठीक है। लेकिन जो हमारे क्या बोलते हैं, ये जो लेगुमिनस प्लांट होते हैं, मटर वगैरह, पी वगैरह जो होते हैं, सोयाबीन वगैरह, इनमें Leaf बेस क्या होता है, वो थोड़ा सा स्वोलन होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, पल्वाइनस Leaf टाइप बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, पल्वाइनस Leaf बोलते हैं। तो ये कहाँ पाया जाता है आपका, लेगुमिनस में। तो यहाँ क्या है, इन सम लेगुमिनस प्लांट में क्या होता है, Leaf बेस होता है वो स्वोलन हो सकता है, which is also called as the pulvinus, ठीक है। लेकिन मोनोकोट में क्या होता है, एक्सपेंडेड होता है, एक्सपेंडेड होता है। और पेटियोल जो होता है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पेटियोल दे रखा है, ये क्या करता है, ये ब्लेड होल्ड करता है blade to light, this is called as leaf blade या लेमिना को क्या करता है, ये होल्ड करता है, ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। लॉन्ग थिन फ्लेक्स पेटियोल जो होते हैं ये क्या करते हैं, ईजिली जो हमारे अगर लॉन्ग होंगे, थिन होंगे हमारे पेटियोल, तो हमारा Leaf जो होगा फ्लटर करेगा, कूलिंग कॉज करेगा, ठीक है, कूलिंग Leaf को प्रोवाइड करेगा और फ्रेश एयर क्या करेगा, Leaf के सरफेस पर तक लेके आएगा, ठीक है। Leaf लैमिना जो होगा आप देख सकते हैं, this is the leaf lamina, ठीक है। ये पूरा का पूरा क्या है, ये Leaf लैमिना है। Leaf लैमिना जिसको हम Leaf ब्लेड बोलते हैं, ये ग्रीन होता है, एक्सपेंडेड पार्ट होता है Leaf का, जिसके ऊपर क्या होती हैं, वेन्स और वेनलेट जो होती हैं प्रेजेंट होती हैं, वेन्स और वेनलेट जो होती हैं प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। और ये वेन्स और वेनलेट क्या करती हैं, ये रिजिडिटी प्रोवाइड करती है हमारे Leaf को, ये क्या करती हैं, रिजिडिटी प्रोवाइड करती है हमारे Leaf को। तो क्या है, लैमिना और Leaf ब्लेड जो होता है ग्रीन होता है, एक्सपेंडेड होता है part of the leaf with veins and veinlet, और there is usually क्या होती है, एक मिडल प्रोमिनेंट वेन प्रेजेंट होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, मिड रिब बोलते हैं। जैसे ये आपकी एक मेन जो होती है वेन होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, मिड रिब बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, there is usually mid rib होगी, ठीक है। उसके बाद वेन्स जो होती हैं ये रिजिडिटी प्रोवाइड करती हैं Leaf ब्लेड को, और ये इसके अंदर क्या होते हैं, जाइलम फ्लोएम होते हैं, और जाइलम फ्लोएम होंगे तो आपके जो होंगे पानी, मिनरल, फूड वगैरह क्या करेंगे, ट्रांसपोर्ट करेंगे। तो दे चैनल प्रोवाइड करती है, एक पैसेज प्रोवाइड करती है, एक पाथ प्रोवाइड करती है, ताकि Leaf के एवरी हिस्से को क्या मिले, वाटर मिले, मिनरल्स मिले, फूड मटीरियल मिले, और शेप, मार्जिन, एपेक्स, सरफेस और एक्सटेंट ऑफ इंसीजन जो होती है, जैसे आपको दिखाई गई है ना यहाँ पे इंसीजन, ये हर एक Leaf में क्या होती है, ये डिफर डिफर होती है, ठीक है। इस शेप के अकॉर्डिंग, साइज़ के अकॉर्डिंग जो होती है, मतलब जो हमारी इंसीजन जो होती है वो क्या होती है, डिफर करती है। तो this is all about your leaf. उसके बाद आती है आपकी venation, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके Leaf ब्लेड के ऊपर जो है ना वेन्स और वेनलेट जो है किस तरह अरेंज है, उसको बोलते हैं venation. तो arrangement of veins and veinlet on the leaf blade, leaf lamina is called as the venation. जब वेन्स क्या करिए, जैसे सिंपल आपका यहाँ एग्जांपल दे रखा है, यहाँ पे जो है ये सिंपल मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल आपने पीपल का जो है मतलब Leaf देख लेना है, उसके ऊपर वेन्स एंड वेनलेट क्या करती है, वो एक नेटवर्क बना रही है, ठीक है। इसकी ब्रांचेज हो रही है आगे, इसके आगे जाके ब्रांचेज हो रही है, एक नेटवर्क जो है मतलब जो है बना रही है, इसको हम क्या बोलते हैं, रेटिकुलेट टाइप ऑफ venation बोलते हैं। When veins and veinlet क्या करती है, एक नेटवर्क बनाती है, then this venation is called as the reticulate. और मोस्ट ऑफ डाइकोट प्लांट में क्या होती है, आपकी रेटिकुलेट venation ही प्रेजेंट होती है, रेटिकुलेट venation ही प्रेजेंट होती है। उसके बाद अगर वेन जो होती हैं आपके Leaf लैमिना के ऊपर क्या कर रही हैं, वो पैरेलली अरेंज हो रही हैं, ऐसे ऐसे पैरेलली जा रही हैं, सारी की सारी पैरेलली जा रही हैं। This type of, this type of venation is called as the parallel venation and this is contrasting feature of monocot plant. This is the contrasting feature of monocot plant. ठीक है, वही चीज़ है। तो arrangement of veins and veinlet in the lamina of leaf is known as the venation. और when the veinlet form a network, venation को हम क्या बोलते हैं, रेटिकुलेट venation बोलते हैं। और when veins होती हैं run parallel to each other within a lamina, the venation जो होते हैं इस term as the parallel venations. और leaves of dicot plant generally क्या करती हैं, रेटिकुलेट venation शो करती हैं। और वाइल द पैरेलल venation जो है is the characteristic feature of the monocot plant. ये भी आपने याद रखने। उसके बाद आते हैं आपका जैसे types of leaves, very very important. Types of leaves कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। देखो लीव्स जो होते हैं ना बेटा, वो दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं सिंपल लीव्स और एक होते हैं कंपाउंड लीव्स। देखो क्या सिंपल लीव का एग्जांपल तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये सिंपल लीव है। और इसका देखो ध्यान से समझना, मैंने क्या बताया था, मैंने ये बताया था कि ये लीव जो है सिंपल है, इसमें क्या है, ये Stem है, यहाँ पे Leaf बेस है, ये क्या है पेटियोल है, और ये क्या है Leaf ब्लेड है, ठीक है। जब Leaf ब्लेड जो है ऐसे है और यहाँ पे क्या है, ये मिड रिब है, ये मान लो मिड रिब है। बोलते हैं कि सिंपल Leaf में क्या होता है, सिंपल Leaf में क्या होता है, एक Leaf को सिंपल तभी बोला जाएगा जब इसका लैमिना पूरा का पूरा कंप्लीट होता है। मैं लैमिना क्या होगा, कंप्लीट होगा। अगर इंसीजन भी है ना, देख रहे हो ना बीच में ऐसे ऐसे इंसीजन दे रखी है, इंसीजन भी है, लेकिन इंसीजन जो होती है मिड रिब को टच नहीं कर रही है, इंसीजन जो है मिड रिब को टच नहीं कर रही है, ठीक है। तो वैसे लीव्स को हम क्या बोलेंगे, वैसे Leaf को हम क्या बोलेंगे, सिंपल Leaf बोलेंगे। वैसे Leaf को हम क्या बोलेंगे, सिंपल Leaf बोलेंगे। और हमेशा सिंपल Leaf के एक्सिल में क्या होगा, बड प्रेजेंट होता है। हमेशा सिंपल लीव्स के एक्सिल में क्या होता है, बड प्रेजेंट होता है। देखो दोबारा बता रहा हूँ मैं, एक Leaf को सिंपल तब बोला जाता है जब उसका लैमिना जो होता है कंप्लीट होता है, एंटायर होता है। अगर उस Leaf में इंसीजन भी है, अगर उस Leaf में क्या है इंसीजन भी है, तो वो इंसीजन जो होती है कभी भी मिड रिब तक नहीं जाती है, वो बाहर बाहर तक ही होती है। Never touch the mid rib. इस टाइप के Leaf को हम क्या बोलते हैं, इस टाइप के Leaf को हम बोलते हैं सिंपल Leaf, इसको हम बोलते हैं। लेकिन कंपाउंड Leaf क्या होते हैं, कंपाउंड Leaf क्या होते हैं, यहाँ पे जो है मतलब, जो है मतलब आपकी इंसीजन तो है, लेकिन इंसीजन क्या कर रही है, मिड रिब को टच कर रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंसीजन जो है वो क्या कर रही है, मिड रिब को टच कर रही है, और जिसकी वजह से कि एक पूरा का पूरा एक Leaf था वो स्मॉल स्मॉल लीफलेट में चेंज हो गया, स्मॉल स्मॉल लीफलेट में चेंज हो गया, और हर एक लीफलेट के एक्सिल में कोई बड प्रेजेंट नहीं होगा, लीफलेट के एक्सिल में क्या होगा, बड जो है मतलब प्रेजेंट नहीं होगा। ये भी आपने याद रखना है, बड जो है मतलब प्रेजेंट नहीं होगा। Leaf के, Leaf के सिंपल Leaf के एक्सिल में हो सकता है, लेकिन लीफलेट के एक्सिल में जो है बड प्रेजेंट नहीं होता है, तो ये भी आपने रखना। इस टाइप के Leaf को हम क्या बोलते हैं, कंपाउंड Leaf बोलते हैं। तो देखो पढ़ते हैं अब, बोलते हैं कि leaf is said to be simple when lamina is entire और इंसाइज है, लेकिन इंसीजन जो होती है do not touch the midrib, और when the incision of lamina reach up to the midrib, और जिसकी वजह से क्या होता है Leaf जो होता है that is break down into smaller smaller leaflet, this leaf is called as the compound leaf बोलते हैं। और bud is present in the axil of petiole in both simple and compound leaf but not in the axil of leaflet. तो आपके जो है देखो यहाँ पे ये कंपाउंड Leaf है, इसका ये पेटियोल है नीचे, इसके एक्सिल में बड होगा लेकिन इनके एक्सिल में बड नहीं होगा, लीफलेट में यहाँ पे बड हो सकता है। तो इस टाइप के Leaf को हम क्या बोलते हैं, कंपाउंड Leaf बोलते हैं। सिंपल में तो ऑब्वियसली वही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है याद रखना कि बड जो होता है वो एक्सिल दोनों सिंपल और कंपाउंड के एक्सिल के पेटियोल के एक्सिल में होगा, लेकिन लीफलेट के एक्सिल में नहीं होगा, लीफलेट के एक्सिल में नहीं होगा। और कंपाउंड Leaf जो होते हैं दो टाइप के होते हैं। पिनेटली कंपाउंड Leaf आपने पढ़ा है कहाँ पे, साइकस में जब हमने स्टडी किया था जिम्नोस्पर्म में, साइकस में क्या होता है पिनेटली कंपाउंड Leaf होते हैं, जहाँ पे क्या होते हैं बहुत सारे जो मतलब लीफलेट्स होते हैं एक ही एक्सिस के ऊपर, ये मिड रिब थी, इसको अब हम क्या बोलेंगे, एक कॉमन एक्सिस बोलेंगे, इसको हम रैकिस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रैकिस बोलेंगे, इसको हम रैकिस बोलेंगे। इसके ऊपर क्या कर रहे हैं, स्मॉल स्मॉल Leaf जो हो रहे हैं मतलब वो राइज हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, the compound leaves may be of two types, that is pinnately compound leaf, जहाँ पे नंबर ऑफ लीफलेट्स होते हैं they are present on the common axis, इसको हमने क्या बोल दिया, रैकिस बोल दिया, जो कि रिप्रेजेंट करती है mid rib of, mid rib of leaf, जैसा कि नीम में, और साथ में एग्जांपल एक और, एक और ले लो आप, साइकस में भी क्या होता है पिनेटली कंपाउंड Leaf होता है। उसके पामेटली, पाम जैसे आपकी है, पाम जैसे हथेली होती है वैसे ही क्या होता है पामेटली कंपाउंड Leaf में क्या होता है कि लीफलेट्स होते हैं ये कॉमन पॉइंट पे अटैच होते हैं। जैसे मान लो कि ये आपका पेटियोल है, ठीक है, ये पेटियोल है, इस पेटियोल के क्या होते हैं, इसके कॉमन पॉइंट के ऊपर क्या है सारे के सारे लीफलेट जो होते हैं वो अटैच होते हैं, ठीक है। This type of leaf is called as the, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम पामेटली कंपाउंड Leaf बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पामेटली कंपाउंड Leaf बोलते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे पामेटली कंपाउंड जो होता है कहाँ होता है, सिल्क कॉटन में होता है। कहाँ होता है, सिल्क कॉटन में होता है। तो in palmately compound leaf The leaflet जो होती है attached at the common point that is called as the tip of the petiole, जैसा कि सिल्क कॉटन में होता है। कहाँ होता है? सिल्क कॉटन में होता है। आपको एग्जाम्पल याद करना पड़ेगा, आपको एग्जाम्पल याद करना पड़ेंगे। उसके बाद क्या है? phyllotaxy, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से भी क्वेश्चन आता ही आता है। phyllotaxy क्या होती है? phyllotaxy का मतलब है कि Stem के ऊपर या ब्रांच के ऊपर लीव्स किस तरह अरेंज है, लीव्स किस तरह अरेंज है, उसको बोलते हैं phyllotaxy. जैसे आप देखते हो ना बेटा, यहाँ पे आप चाइना रोज को देखो, चाइना रोज क्या है, ब्रांच के ऊपर क्या है, हर एक नोड से एक एक Leaf ही क्या हो रहा है, अराइज हो रहा है, एक एक Leaf ही एक एक नोड से क्या हो रहा है, अराइज हो रहा है, तो उसको बोलते हैं अल्टरनेट टाइप ऑफ phyllotaxy बोलते हैं। मैंने सिंगल Leaf जो होता है अराइज होता है एक नोड से, केवल एक नोड से एक Leaf ही अराइज हो रहा है, this is called as a alternate manner of phyllotaxy, this is called as a alternate phyllotaxy बोलते हैं। जैसा एग्जाम्पल के आपका China rose, China rose is the example of alternate phyllotaxy. कई बार क्वेश्चन आया कि अल्टरनेट phyllotaxy किसमें पाई जाती है, चाइना रोज में पाई जाती है। उसके बाद अपोजिट जब क्या होगा, आपके जो है मतलब एक नोड से जो है मतलब आपके दो Leaf अराइज हो रहे हैं। देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक नोड से क्या हो रहे हैं, दो Leaf जो है अराइज हो रहे हैं। This type of phyllotaxy is called as the opposite phyllotaxy बोलते हैं। और एग्जाम्पल क्या है, कैलोट्रोपिस एंड गुआवा एग्जाम्पल है, याद रखने हैं, कैलोट्रोपिस एंड गुआवा जो होते हैं उसके एग्जाम्पल हैं। और तीसरा क्या है, वर्ल टाइप की phyllotaxy, जब क्या होता है कि एक नोड से बहुत सारे Leaf जो होते हैं अराइज होते हैं, एक नोड से बहुत सारे Leaf जो होते हैं अराइज होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, हम बोलते हैं इसको whorl type of phyllotaxy that is commonly found in the Alstonia. इसको हम क्या बोलते हैं, पाई जाती है एल्स्टोनियम, इसको क्या किया जाता है, फाउंड किया जाता है। तो phyllotaxy क्या है, अब हम NCERT को स्टडी करते हैं। phyllotaxy क्या है, arrangement of leaves on the stem और ब्रांच। This is usually जो होती है तीन टाइप की होती है, एग्जांपल याद रखने, alternate, opposite and whorl. Alternate type of phyllotaxy में क्या होता है, एक सिंगल Leaf जो होता है that arise from the each node in alternate manner. This is present in China rose में एग्जाम्पल है, मस्टर्ड भी एग्जाम्पल है, एंड सनफ्लावर। आपको तीन एग्जाम्पल याद रखने हैं, China rose, mustard and sunflower जो होते हैं, तीन एग्जाम्पल है, China rose, mustard and sunflower जो होते हैं इसके एग्जाम्पल है। अपोजिट में क्या होता है, अपोजिट टाइप में ए पेयर ऑफ लीव्स होती है that arise at each pair, pair of leaves होती है, एक ईच नोड से अराइज हो रही है, lie opposite to each other, that is Calotropis and guava इसका एग्जांपल है। और if more than two leaves होती हैं, they are arise at node and form a whorl बनाती है, एक रिंग बनाती है, it is called as the whorl as in Alstonia में जो है एग्जाम्पल आपने याद रखना है। मैं एग्जाम्पल दोबारा रिपीट करता हूँ, अल्टरनेट आपका चाइना रोज में, मस्टर्ड में, सी एम एस करके याद रख लो, और सनफ्लावर में। सी एम एस में China rose, mustard and sunflower में प्रेजेंट होती है। और गुआवा में आपने देखा ही होगा, और कैलोट्रोपिस में क्या होगी, अपोजिट होती है। और एक ही एग्जांपल दे रखा है आपका वर्ल का, that is Alstonia जो आपका एग्जांपल दे रखा है। उसके बाद आता है आपका इस लास्ट टॉपिक है इसका, ठीक है, Leaf का, that is modification of the leaves. अब देखो लीव्स का मेन काम क्या है, फोटोसिंथेसिस करना होता है, लेकिन जब ये फंक्शन अदर देन फोटोसिंथेसिस करती है उसको हम क्या बोलते हैं, modification of leaf बोलते हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा कि लीव्स जो होती हैं they are often modified to perform function other than photosynthesis, they are converted in tendril. देखो टेंड्रिल Stem में भी बन रहे थे, कहाँ बन रहे थे, कुकुम्बर में बन रहे थे, ग्रेप वाइन्स में बन रहे थे, उसके बाद वाटरमेलन में बन रहे थे, ठीक है, ये सब। लेकिन वहाँ पे था एक्सिलरी बड से टेंड्रिल बन रहे थे, लेकिन यहाँ पे Leaf क्या कर रहा है, यहाँ पे Leaf टेंड्रिल बना, जैसे पी के प्लांट में, पी प्लांट में जो टेंड्रिल है वो अलग हैं, पी प्लांट के जो टेंड्रिल्स होते हैं ये भी क्लाइंबिंग में हेल्प कर रहे हैं, लेकिन दे आर फॉर्म फ्रॉम, ये गार्डन पीज होते हैं ये क्या करते हैं, ये Leaf से बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टेंड्रिल्स होते हैं क्लाइंबिंग के हेल्प करते हैं, जैसे, अ, पीस में, अ, that is Pisum sativum, ठीक है। और स्पाइन बनाते हैं जैसे कैक्टस में, स्पाइन आपके, अ, थॉर्न आपके गोगन, बोगनवेली और सिट्रस में भी बन रहे, लेकिन वो क्या था एक्सिलरी बड से बन रहे थे, यहाँ पे स्पाइन बन रहे हैं, ठीक है, स्पाइन बन रहे हैं। तो बोलने का मतलब क्या है, स्पाइन जो होते हैं ये भी कैक्टस में प्रेजेंट होते हैं। और फ्लैशी लीव्स जैसे अनियन वगैरह में, गार्लिक आपने देखा होगा जो आप खाते हो उसमें लीव्स क्या करती है, फूड स्टोर करती है। लेकिन कुछ ऐसे प्लांट हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कुछ ऐसे प्लांट हैं जैसे in some plant such as Australian acacia. Australian acacia क्या होते हैं, लीव्स जो होते हैं वो स्मॉल होते हैं, लीव्स होंगे वो क्या होंगे, स्मॉल होंगे, शॉर्ट लीव हो जाएँगे, उनकी पेटियोल क्या करेगी, वो सेट सॉरी Leaf क्या करेंगे, Leaf का ब्लेड जो होगा गिर जाएगा, उनका पेटियोल क्या करेगा, वो एक्सपेंड हो जाएगा और ग्रीन बन जाता है और, अ, सिंथेसाइज करता है फूड, फोटोसिंथेसिस करता है, उसको इसको क्या बोलते हैं, phyllode बोलते हैं। क्या बोलते हैं, phyllode हम बोलते हैं। तो हमने यहाँ पे तीन चीज़ें पढ़ ली है, हमने phylloclade पढ़ा, cladode पढ़ा और phyllode पढ़ा। लेकिन phyllode का एग्जाम्पल क्या है आपका जो मतलब ऑस्ट्रेलियन एकेशिया में होता है। तो लिखा है in plant such as Australian acacia the leaves are small and short lived और पेटियोल ऑफ these plant जो होते हैं एक्सपेंड कर जाते हैं, ग्रीन बन जाते हैं और सिंथेसाइज करते हैं फूड। और leaves of certain insectivorous plant भी होते हैं, जैसे पीचर प्लांट होता है, वीनस फ्लाई ट्रैप जो होते हैं, जिसको पीचर प्लांट को हम बोलते हैं नीपेंथिस, निपेंथीज बोलते हैं, निपेंथीज बोलते हैं। और डायोनिया जो होता है उसको क्या बोलते हैं, वीनस फ्लाई ट्रैप बोलते हैं, ठीक है। ये जो होते हैं इनमें इंसेक्ट को कैच करते हैं और डाइजेस्ट करते हैं और अपने प्लांट के लिए नाइट्रोजन की कमी पूरा करते हैं। समझ आई चीज़? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है modification of the leaf. क्या करते हैं, टेंड्रिल बना रहे हैं पाइसम सटाइवम में, तो स्पाइन बना रहे हैं कैक्टस में, phyllode बना रहे हैं, फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं, पेटियोल कहाँ पे, ऑस्ट्रेलियन अकेशिया में, और निपेंथीज और Dionaea that is called also called as the, uh, Venus fly trap and, uh, sorry that is also called as the pitcher plant that is Nepenthes और Venus fly trap that is Dionaea, ठीक है। ये इंसेक्टिवोरस प्लांट है। तो this is all about your stem and the leaves, ठीक है। तो this is all about your stem and leaves. Okay.